प्रभु यीशु के नाम में प्यारो आप सभी का आज की इस बाइबल स्टडी में हम स्वागत करते हैं। आज जो विषय पर हम सीखने जा रहे हैं, how to be victorious, विजेता कैसे बने। प्यारो, जब आज हम इन बातों को परमेश्वर के वचनों से सीखेंगे, हम विश्वास करते हैं आप भी अपने जीवनों में हर एक परिस्थिति जिससे आप स्ट्रगल कर रहे हो, जिसके कारण आप निराश हो, जिसके कारण आप चिंतित हो, परेशान हो, उन हर परिस्थिति में आप विजय को जरूर पाओगे। आइए वचन में जाए, उससे पहले दुआ करें, परमेश्वर की सहायता मांगे। आइए प्रार्थना करें। परमेश्वर, हम यीशु मसीह के नाम में आपके चरणों में आते हैं प्रभु। आज जब आपके वचनों से हम कुछ बातों को सीखने जा रहे हैं, पवित्र आत्मा आप हमारी सहायता करें, आप हम सभी के साथ बात कीजिए। आपकी बातों को सिखाने के लिए लिए मुझे अनुग्रह दीजिए और सीखने के लिए हम सभी को अनुग्रह दीजिए प्रभु। हम में से कई लोग अलग-अलग प्रकार की समस्याओं से होकर गुजरते होंगे परमेश्वर। कई लोग बीमार होंगे, कई लोग कर्जे में डूबे हैं, कई लोग परमेश्वर पारिवारिक सम-, समस्याओं से होकर गुजर रहे हैं, कई लोगों को भविष्य की चिंता है। परमेश्वर, हम प्रार्थना करते हैं हमारी हर एक परिस्थिति में जो आज हमें चुनौती देती है, हमें विजेता बनाए। हमें विजेता कैसे बनना है आप हमें सिखाइए। हम यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करते हैं, आपके वचनों के द्वारा हम सभी के साथ बा-, बात करिए परमेश्वर। हम यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन। प्यारो, आज के इस वचन में जो हम, अ, सीखने जा रहे हैं वो है how to be victorious, विजेता कैसे बने। हम दाऊद और गोलियात की जो सच्ची घटना है उससे इस बात को हम सीखेंगे प्यारो। और ये जो, अ, सीरीज है how to be victorious, उसमें अलग-अलग विषय पर हम जैसे जैसे परमेश्वर अगुवाई देंगे, हमें अनुग्रह देंगे, वैसे आपके साथ बात करेंगे। और उसमें सबसे पहला जो विषय है विजेता कैसे बने, उसमें सबसे पहली बात जो आज हम सीखना चाहते हैं वो है मन को कच्चा न होने दे। दाऊद और गोलियात की जो सच्ची घटना है उससे इस बात को प्यारो हम सीखेंगे। सबसे पहली बात, मन को कच्चा न होने दे, कमजोर न होने दे, टूटने न दे।
कई लोग प्यारो आप में से होंगे जो परिस्थिति से लड़ लड़ कर इतने थक गए होंगे कि आपका मन अब कमजोर हो चुका है, अब आप निराश, निराश हो गए हो, आपका मन अब टूट गया है प्यारो, आपके अंदर अब नकारात्मक ख्याल ही आते हैं प्यारो। आज हम सीखना चाहते हैं प्यारो, हमारे मन को हर एक परिस्थिति से भले ही हम घिरे हो, लेकिन हमें कच्चा कमजोर नहीं होने देना है, टूटने नहीं देना है। आमीन। प्यारो, जब पलिस्ती लोगों ने, पलिस्ती, पलिस्ती सैन्य ने, खासकर गोलियात ने परमेश्वर के लोगों को चुनौती दी, तब कई लोग निराश हो गए, क्योंकि उनके पास जो योद्धा था गोलियात, उसके विषय में अभी हम देखेंगे, वो योद्धा के सामने लड़ सके ऐसा इज़राइल में कोई नहीं था प्यारो। लेकिन इज़राइली लोग ये भूल रहे थे उनके पास जो है वो जिंदा परमेश्वर है। ये वो लोग देख रहे गोलियात के सामने इतना बड़ा योद्धा, इसके पास इतने सारे हथियार हैं, हम उससे लड़कर विजय नहीं पा सकेंगे। और उसके कारण उनके मन कच्चे हो गए, कमजोर हो गए। आइए वचन से हम पढ़े पहला शमूएल अध्याय 17 और 11वीं आयत। आइए हम मिलकर इस आयत को पढ़े। हम आपके लिए प्यारो इस वचन को पढ़ना चाहते हैं। उस पलिस्ती की इन बातों को सुनकर साउल और समस्त इज़राइलियों का मन कच्चा हो गया और वे अत्यंत डर गए। प्यारो, दो बातों को हम आपके आगे रखना चाहते हैं। पहली बात, उनके मन कच्चे हो गए। यहां पर लिखा है, उस परिस्थिति की बातों को सुनकर, गोलियात की बातों को सुनकर साउल मतलब जो राजा है प्रभु के द्वारा स्थापित किया गया, और समस्त इज़राइलियों का मन कच्चा हो गया। और कच्चा मन क्या लाता है, आगे पढ़िए, और वे अत्यंत डर गए। प्यारो, जब हमारा मन कच्चा हो जाता है, कमजोर हो जाता है, परिस्थिति से लड़ लड़ कर थक जाता है, टूट जाता है प्यारो, तब उसके पीछे ही डर आता है। और डर है जो हमें पराजित करता है प्यारो, डर है जो हमें हार की ओर ले जाता है प्यारो। विजेता कैसे बने, इन बातों को हम सीखना चाहते हैं प्यारो। और उसमें सबसे पहली बात जो आज हम सीख रहे हैं वो है मन को कच्चा नहीं होने देना है। मेरे पीछे पीछे बोले, मैं परमेश्वर का बेटा या तो बेटी होने के नाते भले ही परिस्थितियों से घिरा हुआ हूं, भले ही परिस्थिति से लड़कर थक गया हूं, भले ही कितनी भी बड़ी चुनौती मेरे आगे क्यों ना हो, मैं मेरे मन को कच्चा कमजोर नहीं होने दूंगा। हालेलुया। प्यारो, हमें अपने मन को संभालना है, कमजोर कच्चा निर्बल नहीं होने देना है प्यारो। हम वचन में जाए उससे पहले एक टेस्टिमनी, एक सत्य घटना परमेश्वर के दास के विषय में आपके आगे हम रखना चाहते हैं। ये जो मिशनरी हो गए उनका नाम है रॉबर्ट लॉस, और उनके माता-पिता के जीवन में जो घटनाएं घटी और उन्होंने उन परिस्थितियों में भी अपने मन को कैसे कच्चा नहीं होने दिया, वो हमको, वो, वो हम आपको बताना चाहते हैं प्यारों। रॉबर्ट लॉस का जन्म 1851 में हुआ था स्कॉटलैंड में, और इनके माता-पिता थे वो धार्मिक परिवार से आते थे और इनके माता-पिता ने बहुत स्वप्न देखे थे, हमारा बच्चा होगा, उसकी हम परवरिश करेंगे, उसको पढ़ाएंगे बढ़ाएंगे। काफी कुछ स्वप्न उनके मम्मी पापा ने देखे थे प्यारों। ये रॉबर्ट लॉस, उनका जन्म 1851 में हुआ। उनके माता-पिता ने काफी स्वप्नों के सपने उनके विषय में देखे थे और वो स्वप्नों को वो पूरा करना चाहते थे, लेकिन एक दुखद घटना घटी प्यारों। सिर्फ उनके जन्म के 2 साल के बाद 1853 में उनकी मम्मी की डेथ हो गई। सिर्फ 2 साल के बाद। ये रॉबर्ट लॉस के मम्मी ने, पापा ने बहुत सारे ढेर सारे स्वप्न देखे थे, ऐसे बच्चे की परवरिश करेंगे, इसे ये कर, इसके लिए ये करेंगे, वो करेंगे, पढ़ाएंगे बढ़ाएंगे, लेकिन सिर्फ 2 ही साल में इस बेटे की, रॉबर्ट लॉस की मम्मी का देहांत हो गया, वो एक्सपायर्ड हो गए प्यारों। अब सबसे बड़ी समस्या थी उनके पापा की। सिंगल पेरेंट होने के नाते अकेले हाथ उनको अपने बेटे की परवरिश करनी थी। प्यारो, आप सोचिए, एक माँ बाप जिन्होंने ढेर सारे स्वप्न देखे अपने बच्चे के लिए और 2 ही साल में वो हस्बैंड अपनी वाइफ को गवा देता है, वो हस्बैंड की परिस्थिति क्या होगी? वो मानसिक रीति से टूट गया होगा, कई ख्याल उसके मन में आते होंगे, अकेले हाथ इस बच्चे की परवरिश कैसे करूंगा, सिर्फ 2 ही साल का बच्चा है, उसने अपनी मम्मी को गवा दिया है। लेकिन प्यारो, ये रॉबर्ट लॉस के पापा ने अपने मन को कच्चा नहीं होने दिया। उन्होंने अपने बच्चे की परवरिश की, अच्छे से अच्छी शिक्षा दी, पढ़ाया बढ़ाया, और यही रॉबर्ट लॉस प्यारो एक बड़ा मिशनरी बना। हालेलुया। इन्होंने प्यारो सिर्फ 24 साल की उम्र में एज ए डॉक्टर अफ्रीका में सेवकाई की शुरुआत की। अफ्रीका में वो सेवा करने के लिए गए और प्यारो उन्होंने 50 साल अफ्रीका में सेवकाई की प्यारो, और उन्होंने 700 से ज्यादा स्कूल्स वहां स्थापित किए, उन्होंने हॉस्पिटल्स बनाई, कॉलेज बनाए, और वहां उनका काम इतना सराहा गया, उनके, उनके वहाँ की जो गवर्नमेंट है, वहाँ की जो सरकार है, उनके द्वारा उनकी सराहना हुई और वहाँ की यूनिवर्सिटी का नाम भी उनके नाम रखा गया प्यारो। हालेलुया। पचास साल अफ्रीका में उन्होंने एज ए मेडिकल मिशनरी सेवकाई की। आप उनकी ये कुछ फोटोज देख सकते हैं अफ्रीकन लड़कियों के साथ। ये जो लड़कियों आप लड़कियों को आप देख रहे हो वो सिलाई क्लास में जो लड़कियां थी वो है। इन लड़कियों को ये जो रॉबर्ट लॉस थे उन्होंने पढ़ाया, अपने पैरों पर खड़ा किया, सिलाई क्लासेस चला चला कर प्यारो प्यारो पचास साल इस रॉबर्ट लॉस ने सेवकाई की। ये कैसे संभव हुआ? इतना अद्भुत और बड़ा मिशनरी जिसने अफ्रीका में इतना बड़ा बदलाव लाया, सात सौ सात सौ स्कूल किसे बोलते हैं प्यारो? इतना बड़ा काम ये ये रॉबर्ट लॉस मिशनरी कैसे कर पाए? क्योंकि उनके पापा ने संकट की घड़ी में, तकलीफ के समय में, जब उनके ऊपर बड़ी समस्या टूट पड़ी थी, अपने मन को कमजोर नहीं होने दिया, अपने मन को टूटने नहीं दिया, अपने मन को दृढ़ रखा, परमेश्वर के वचनों के ऊपर भरोसा रखा। क्या प्यारो आज आप ऐसी कोई समस्या से घिरे हुए हो जो आपके मन को कमजोर कर रही है, कच्चा कर रही है, तोड़ रही है, आप निराश हो, डिप्रेस हो, आपके मन में सिर्फ नकारात्मक ख्याल ही आते हैं। हम आज आपको प्रोत्साहित करना चाहते हैं, अभी भी प्रभु आपके लिए बहुत कुछ कर सकता है। एक पिता सोचता होगा वाइफ को गवा दी, दो साल के बच्चे को कैसे बड़ा करूंगा, क्या होगा इसका, लेकिन उन्होंने अपने मन को कमजोर नहीं होने दिया, परमेश्वर के ऊपर भरोसा रखा, परमेश्वर के ऊपर दृढ़ विश्वास रखा, उनके वचनों के ऊपर दृढ़ दृढ़ विश्वास रखा और प्रभु उनके प्रति विश्वास योग्य बना रहा। उनके बेटे को इतने बड़े पैमाने पर अफ्रीका में उपयोग उपयोग में लिया, डॉक्टर रॉबर्ट लॉस के रूप में। प्यारो हम आपको प्रोत्साहित करना चाहते हैं, आज हम जब सीख रहे हैं, आइए अपने मन को फिर से दृढ़ करें, कमजोर ना होने दे प्यारो, टूटने ना दे, निराश ना होने दे। विजय वो पाते जो अपने मन को संभालते हैं, मन को कमजोर नहीं होने देते, टूटने नहीं देते। हालेलुया। क्यों इजरायली लोगों के मन कमजोर हो गए प्यारो? क्योंकि आइए हम इस वचन वचनों को पढ़कर देखें। पहला शमूएल अध्याय सत्रह और उसकी तीसरी आयत में आपके लिए पढ़ता हूं। पलिस्ती तो एक ओर के पहाड़ पर और इजरायली दूसरी ओर के पहाड़ पर, और इजरायली दूसरी ओर के पहाड़ पर खड़े रहे और दोनों के बीच तराई थी।
दोनों के बीच तराई थी, सामने पलिस्ती है, दूसरी ओर इजरायली लोग हैं। और वै-, वैसे समय में यहां पर लिखा है पलिस्तियों की छावनी से क्या हुआ, आए मिलकर हम पढ़े। आप ये स्क्रीन पर पढ़ सकोगे, हमारे साथ आप पढ़िएगा। चौथी आयत, तब पलिस्तियों की छावनी में से एक वीर गोलियत नाम, गोलियत नाम निकला और जो गत नगर का था, और उसके डील की लंबाई छह हाथ एक बीता थी। क्या हुआ? वहां एक वीर निकला जिसका नाम गोलियत था और उसके डील की लंबाई लिखी गई है छह हाथ एक बीता थी। प्यारो, एक बड़ा सा योद्धा ये लोगों के सामने खड़ा था। इनके मन कच्चे होने का कारण ये था कि उनके सामने जो योद्धा है, उनके सामने जो चुनौती दे रहा है वो बहुत ही बड़ा है। शायद आपकी परिस्थिति भी बहुत बड़ी होगी, आपके लिए वो उसका सामना करना शायद कठिन हो सकता है। प्यारो, इन लोगों को भी गोलियात के सामने जब देखते होंगे लगता होगा इसका सामना हम कैसे कर पाएंगे। यहां पर जो इसकी, अ, उसका, उसके शरीर की जो लंबाई लिखी है छह हाथ एक बीता, हिब्रू जो ट्रांसलेशन है वो है six cubits and a span. उसका अगर, अ, नाप निकाला जाए तो वो होता है नौ और आधा, मतलब साढ़े नौ फीट। साढ़े नौ फीट का बड़ा कदावर योद्धा उनके सामने खड़ा है और इसलिए इनके मन कच्चे हो गए। प्यारों, अभी तक पृथ्वी पर जितने भी लंबे लोग हो गए उसमें रॉबर्ट वेडलो करके एक हो गए, जिस, जिनके नाम रिकॉर्ड है, उनकी लंबाई थी आठ फीट और ग्यारह इंच। सबसे लंबी व्यक्ति अभी तक जो हो गई उसकी लंबाई है आठ फीट और ग्यारह इंच। और ये गोलियात कितना था? साढ़े नौ फीट का। एक कदावर योद्धा इनको चुनौती दे रहा है। यारो, आपके जीवन में भी ऐसी समस्या होगी, आपको लगता होगा ये समस्या के सामने मेरा कुछ नहीं होने वाला, मैं तो एकदम कमजोर हूं, मेरी समस्या बहुत बड़ी है। लेकिन आपके पास जो परमेश्वर है वो आपकी परिस्थिति से भी बड़ा है। गोलियात जरूर बड़ा था, लेकिन इजरायली लोग ये भूल रहे थे कि इनके पास जो है वो उससे भी सामर्थ्य है। हालेलुया। गोलियात के विषय में लिखा है, आइए हम मिलकर पढ़े इन आयतों को।
उसके सिर पर पीतल का तोप था और वह एक पत्थर का झिलम पहने हुए था जिसका तोल पांच हजार सेकेल था, मतलब 150 पाउंड। उसकी टांगों पर पीतल के कवच थे और उससे कंधों के बीच बर्छी बंधी हुई थी। उसके भाले की छड़ जुलाहे के डोंगे के समान थी और उस भाले का फल 600 सेकल लोहे मतलब 30 पाउंड का था। और बड़ी ढाल लिए हुए एक जन उसके आगे आगे चलता था। ये गोलियात का प्यारो विवरण है। कैसा था गोलियात प्यारो, उसके विषय में जो हमने पढ़ा प्यारो, यहां पर लिखा है उसके सिर पर पीतल का तोप था और वो वह यहां पर लिखा है पीतल का झिलम पहने हुए था। उसका वजन था 150 पाउंड। ये लगभग एक आदमी के वजन के जितना होता है। उसने जो झिलम मतलब कवच पहना था, बख्तर पहना था, वो लगभग 68 किलोग्राम का था। आप सोचिए ये, ये, ये योद्धा कितना बड़ा और कदावर होगा। एक आदमी के वजन का तो वो कवच पहनकर घूम रहा है। पीतल के कवच थे, टांगों पर बर्छी भी थी और वहां पर लिखा है उसके पास भाला था। भाला भी इतना बड़ा था, वहां पर लिखा है भाले का फल जो है उसका मेन जो पार्ट है वो लिखा है छह, उसका फल 600 सेकल लोहे का मतलब 30 पाउंड का था। बड़ी ढाल लिए हुए एक व्यक्ति उसके आगे आगे चल रहा था। ये गोलियात का विवरण है प्यारों। ये लोग डर रहे थे क्योंकि उनके सामने जो शस्त्र, शस्त्र, सॉरी, उनके सामने जो शस्त्र, शत्रु था वो बड़ा था, कदावर था, और न सिर्फ वो बड़ा और कदावर था, उसके साथ ढेर सारे हथियार थे, शस्त्र थे, जिसके साथ उसको, उसको पराजित करना और कठिन हो गया था। प्यारो, मैं और आप भी शायद इन लोगों के समान काफी बातों को सोच, सोचेंगे प्यारो। हम सोचेंगे हमारी परिस्थिति इतनी बड़ी है, उसके साथ ये असंभव है, वो असंभव है। डॉक्टर के रिपोर्ट्स को देखेंगे, हमारे मन से हम कैलकुलेशन करेंगे, दो तीन, दो तीन लोगों को पूछेंगे, वो कुछ और कहेंगे, सब मिलाकर जब हम देखेंगे समस्या से लड़ना हमें और भी कठिन लगेगा। गोलियात साढ़े छह फीट, उसके साथ कई सारे ढेर सारे शस्त्र, और ये सब जब वे लोग देख रहे थे उनको लग रहा था इसको हराना नामुमकिन है।
और ये बड़ा योद्धा, सब आयत हम नहीं पढ़ेंगे, उसने आकर इजरायली लोगों को चुनौती दी। पहला शमूएल अध्याय 17 और 10वीं आयत, वो कहता है, फिर वह पलिश्ती बोला, मैं आज के दिन इजरायली पांतियों को ललकारता हूं, किसी पुरुष को मेरे पास भेजो कि हम एक दूसरे से लड़े। अब कौन लड़ेगा? साढ़े नौ फुट के कदावर योद्धा जो ऊपर से नीचे तक शस्त्र से सज्जित है, उसके सामने जाने की हिम्मत किस में होगी? साउल राजा था, ढेर सारी लड़ाइयां लड़ी थी, उसका भी मन कच्चा हो गया। और राजा का ही जब कच्चा हो जाता है प्रजा के विषय में तो सोचना ही क्या, सबके मन कच्चे हो गए। उनको लगता था ये योद्धा अजय है, इसको पराजित करना नामुमकिन है। प्यारो, आप जब परिस्थिति की बारीकियों को देखोगे, उसके विषय में बार-बार सोचोगे, आपको शायद ये लगेगा परिस्थिति अजय है, इस परिस्थिति के ऊपर विजय पाना नामुमकिन है। प्यारो, हम आपको कहना चाहते हैं, कोई परिस्थिति ऐसी नहीं जिसके ऊपर परमेश्वर आपको विजय ना दिला सके। हालेलुया। कोई युद्ध आपका ऐसा नहीं प्यारो जिसमें प्रभु आपको विजय ना दिला सके। वो साढ़े नौ फीट का गोलियात हो, ऊपर से नीचे तक शस्त्रों से सज्जित क्यों ना हो, लेकिन प्रभु उसके ऊपर भी विजय दिलाना जानता है। हालेलुया। सिर्फ प्रभु चाहता है ऐसे लोगों को जो अपने मन को कच्चे ना होने दे, कमजोर ना होने दे, दृढ़ मन से उसका सामना करे। हालेलुया। अपने मन को परिस्थिति और उसकी बारीकियों को देखकर कमजोर न होने दे। ये मत सोचे कि ये परिस्थिति अजय है, अब इसमें कोई फर्क नहीं आने वाला। बहुत दुआ की, उपवास किए, 5 साल बीत गए, 10 साल बीत गए, अभी तक कुछ नहीं हुआ। परिस्थिति की बारीकियों को देखकर ये मत सोचे ये परिस्थिति अजय है। कोई भी ऐसा शस्त्र और शत्रु नहीं है प्यारो जिसके ऊपर प्रभु आपको विजय ना दिला सके। हालेलुया। विश्वास करिए आज अपने, अपने आप, आपके मन को दृढ़ करिए, कमजोर ना होने दे, कच्चे ना होने दे, निराश ना होने दे। हालेलुया। ये योद्धा ने जब चुनौती दी, फिर से वही आयत हम पढ़ना चाहते हैं, पहला शमूएल अध्याय 17 और 11। उस पलिश्ती की इन बातों को सुनकर साउल और समस्त इजराइलियों का मन कच्चा हो गया और वे अत्यंत डर गए।
मन कच्चा हो गया और डर गए। लेकिन दाऊद के विषय में पढ़िए, हम आपके लिए स्क्रीन बड़ी करना चाहते हैं ताकि आप हमारे साथ इस आयत को पढ़ सके। आइए सब साथ मिलकर पढ़े। तब दाऊद ने साउल से कहा, किसी मनुष्य का मन उसके कारण, मतलब गोलियात के कारण, शत्रु के कारण कच्चा न हो, तेरा दास जाकर उस पलिस्ती से लड़ेगा। हालेलुया। प्यारो, इतने सारे लोगों में, पूरी इज़राइल प्रजा में और उसके राजा और उसके राज दरबार में और उसकी सेना में सिर्फ एक ही व्यक्ति ऐसा था जो अपने मन को गोलियात के कारण कच्चा होने नहीं देता, गोलियात के कारण अपने मन को कमजोर नहीं होने देता, और वो था दाऊद। हालेलुया। प्यारो, परमेश्वर हम में से भी ऐसे लोगों को ढूंढता है। दुनिया के लोग, उनके मन कमजोर हो सकते, कच्चे हो सकते, वो हार मान सकते प्यारो, लेकिन आइए हम दाऊद के समान बने। सब जब अपने मन को कच्चे, कच्चा बनाकर, कमजोर बनाकर हार, हार स्वीकार कर बैठ गए थे, तब दाऊद ने खड़े होकर कहा, उसके कारण, गोलियात के कारण अपने मन को कच्चा होने न दो, मैं जाकर उसके साथ लड़ूंगा। हालेलुया। प्यारो, आप में से कितने लोग आज दाऊद के समान खड़े होना चाहते हैं, कहना चाहते हैं, मेरी बीमारी के कारण, मेरे कर्जे के कारण, मेरे बच्चों के कारण, मेरे परिवार की समस्याओं के कारण, नौकरी में, बिजनेस में, मेरे आसपास जो भी समस्या है, जो शत्रु, कदावर शत्रु मेरे आगे खड़ा है, उसके कारण मैं मेरे मन को कमजोर, कच्चा नहीं होने दूंगा। दाऊद के समान क्या आज आप खड़े होकर कह सकते हो? अगर आप ये कर सकते हो प्यारो, प्रभु आपको विजय दिलाएंगे। आपको सिर्फ खड़ा होना है प्यारो, प्रभु आपकी सहायता करेंगे। लेकिन अपने मन को तैयार करिए, खड़े हो जाइए, कमजोर ना होने दीजिए अपने मन को, निराश ना हो जाए प्यारो, हार मत स्वीकार कर लीजिए, खड़े होकर लड़िए प्यारो परिस्थिति से, प्रभु आपको विजय दिलाएंगे। तकलीफ ये थी, सब अपने मन को कच्चा और कमजोर बनाकर बैठ गए थे, शस्त्र डालकर, कोई भी जाकर लड़ने वाला नहीं था, कोई भी जाकर लड़ने वाला नहीं था। आप खड़े होइए प्यारो, मन को दृढ़ करिए, लड़िए परिस्थिति से, हार मत स्वीकार करिए। भले पांच साल हो गए, दस साल हो गए, भले परिस्थिति बड़ी और कदावर दिख रही है, कुछ भी हो, लड़िए प्यारो, प्रभु आपको विजय जरूर दिलाएंगे। हालेलुया। दाऊद ने कहा, उसके कारण अपने मन को कच्चा न होने दो। प्यारो, बाइबल में ऐसे कई दृष्टांत हैं।
ऐसे क्रूशियल टाइम में, ऐसे संकट की घड़ी में कुछ लोग थे जिन्होंने अपने मन को दृढ़ रखा और कुछ लोग ऐसे भी थे जिन्होंने अपने मन को कच्चा, कमजोर कर दिया। जब मूसा ने जासूसों को भेजा था, सब डिटेल में हम नहीं पढ़ेंगे, गिनती अध्याय तेरह में यहां पर लिखा है, तब वे जासूस कनान देश में जाकर आए, आए मिलकर पड़े और उन्होंने मूसा से यह कहकर वर्णन किया कि जिस देश में तू हमको भेज, तूने हमको भेजा था उसमें हम गए, उसमें सचमुच दूध और मधु की धाराएं बहती है और उसकी उपज में से वही है। परंतु परंतु क्या कहा उन्होंने, ध्यान से पढ़िए, उस देश के निवासी बलवान हैं और उसके नगर गढ़ वाले हैं और बहुत बड़े हैं, और फिर हमने वहां अनाकवंशियों को जो राक्षस जैसे कदावर है उनको भी देखा। ये लोग प्यारो मूसा के पास आए, ये जासूस मूसा के पास आए, वो जाकर आए थे जासूसी करके, उन्होंने देखा कि ये, ये देश सचमुच आशीषित देश है, लेकिन वो बातों को छोड़कर ऐसी बातों को उन्होंने लोगों के आगे रखी जिसके कारण उनके मन तो कच्चे और कमजोर हो ही गए थे, लोगों के मनों को भी उन्होंने कमजोर कर डाला। उन्होंने डराया लोगों को, ये कहकर वहां के लोग बड़े हैं, कदावर हैं, उनसे हम विजय नहीं पा सकते, उनके नगर तो गढ़ वाले हैं, हम इतनी छोटी प्रजा, हम कमजोर। प्यारो, उन्होंने अपने मन को तो कमजोर किया, कच्चा किया, लोगों के मनों को भी वो कमजोर कर रहे थे। आप कैसे लोग हो प्यारो, आप जब बोलते हो आप दूसरे को, दूसरे के मनों को कमजोर कर डालते हो, तोड़ डालते हो। विश्वास में कोई बड़े ऐसा बोलते हो, या आप ऐसा बोलते हो कि किसी का मन कच्चा हो जाए, कमजोर हो जाए, टूट जाए। प्यारो, आइए आज ऐसे लोग बने, ये जासूसों के समान नहीं जो खुद भी अपने मन को कच्चे किए हुए थे, कमजोर किए हुए थे और दूसरे के मन को भी कच्चा कर रहे थे, कमजोर कर रहे थे, तोड़ रहे थे। लेकिन वहां ऐसे लोग भी थे जिन्होंने ये सब देखने के बावजूद अपने मन को कच्चा और कमजोर नहीं होने दिया। कालेब कह रहा है हम चढ़कर इसे, इस पर विजय हासिल कर ले, क्योंकि निसंदेह हमें ऐसा करने की शक्ति है। हालेलुया। कमजोर आप नहीं हो क्योंकि आपके साथ आपका परमेश्वर है। कमजोर है वो आपका मन है।
मन से जो व्यक्ति कमजोर, वो तन से भी कमजोर, आत्मिक रीति से भी वो कमजोर हो जाता है। प्यारो प्यारो आइए अपने मन को दृढ़ करे, संभाले, कमजोर ना होने दे, टूटने ना दे, निराश ना होने दे, कच्चा ना होने दे। कालेब के समान उसने कहा, मैं मेरे मन को ये सब देखने के बाद कच्चा नहीं होने दूंगा, मैं दृढ़ हूं। निसंदेह बोल रहा है, कह-, कहता है निसंदेह हमें शक्ति है, हमारे परमेश्वर की ताकत हम में है, हम इस परिस्थिति पर विजय पाएंगे। क्या प्यारो, परिस्थिति और बड़े और कदावर शत्रु को देखने के बाद, बीमारी को देखने के बाद, रिपोर्ट को देखने के बाद, डॉक्टर के स्टेटमेंट को सुनने के बाद, बैंक बैलेंस को देखने के बाद, पारिवारिक समस्याओं को देखने के बाद, भविष्य की चिंता जब आप सत, आपको सता रही हो, उस समय में ये सब कुछ देखने सुनने के बाद भी आप ये कह सकते हो अपने मन को दृढ़ रखकर कि निसंदेह मैं विजय पाऊंगा, क्योंकि प्रभु मुझे बल देगा। हालेलुया। प्यारो, एक स्त्री जो 12 साल से लहू बहने की बीमारी से पीड़ित थी, 12 साल से कुछ नहीं हुआ था, अपना एक एक पैसा डॉक्टर को दे दिया था, इतने साल के बाद सबका मन कच्चा हो जाए, कमजोर हो जाए, निराश हो जाएगा, टूट जाएगा, लेकिन इस स्त्री का मन दृढ़ था, कच्चा नहीं होने दिया उसने अपने, अपने मन को। 12 साल की बीमारी, बीमारी से लड़कर सब कुछ गवा दिया था, खुटी कौड़ी भी नहीं बची थी, वैद्यों को, डॉक्टरों को सब कुछ लुटा दिया था, फिर भी चंगी नहीं हुई थी। ये 12 साल इतनी गंभीर समस्या, संकट और इस दर्द से होकर गुजरने के बाद भी ये स्त्री ने अपने मन को कच्चा नहीं होने दिया। हालेलुया। उसने कहा, यीशु के कपड़े को मैं छू लूंगी और वो मुझे चंगा करेगा। प्यारो, क्या आप में लंबे समय की बीमारी या तो तकलीफ या तो समस्याओं से लड़ने के बाद अपना मन आपने कमजोर होने दिया है? स्त्री को देखिए, बारह बारह साल हो गए थे, अपने मन को कमजोर नहीं होने देती, अपने मन को दृढ़ रखती है। मैं तो जाऊंगी, छूऊंगी यीशु के कपड़े को और मैं चंगी हो जाऊंगी। बारह साल के बाद भी उसका मन दृढ़ है। कितने साल हुए आपकी समस्याओं से लड़कर आपको? क्या समय जाने पर आपका मन कच्चा हो रहा है? कच्चा मत होने दीजिए। क्या पांच साल दुआओं का जवाब नहीं, नहीं मिला, आपका मन कच्चा हो गया है? कच्चा मत होने दीजिए अपने मन को, कमजोर नहीं होने दीजिए प्यारो अपने मन को। बारह साल बाद इस स्त्री ने प्यारो अद्भुत चमत्कार को, चंगाई को देखा, क्योंकि बारह साल हो जाने के बावजूद भी डॉक्टर कुछ नहीं कर सके थे, तब भी उसने अपने मन को कच्चा, कमजोर नहीं होने दिया, दृढ़ रखा। हालेलुया। रिपोर्ट्स चाहे कुछ भी कहे, डॉक्टर्स चाहे कुछ भी कहे, लोग चाहे कुछ भी कहे, अपने मन को कमजोर नहीं होने दे प्यारो।
यूसुफ खड्डे में गिरा, उसके भाइयों ने उसको खड्डे में डाल दिया और प्यारो यही यूसुफ को गुलामी में बेच भी दिया गया। पोतीफार के वहां थोड़े दिनों के लिए ऊंचाइयों पर वो उठाया गया, लेकिन फिर वहां से जेल में उसे डाल दिया। यूसुफ चाहे खड्डे में हो, चाहे जेल में हो, चाहे गुलामी में बेचा गया हो, उसने अपने मन को कमजोर नहीं होने दिया। प्यारो, हर परिस्थिति में उसने अपने मन को दृढ़ रखा। कौन सी बात में? प्रभु ने मुझे जो बताया है वो वो कर कर ही रहेगा। भले ही मैं खड्डे में गिरूं, गुलामी में मुझे बेचा जाए, चाहे मैं जेल में हूं, यूसुफ कहता है मैं मेरे मन को दृढ़ रखूंगा, कमजोर और कच्चा नहीं होने दूंगा। हालेलुया। आइए आखिरी दो तीन आयत पढ़कर हम इस Bible study को पूरा करें। प्रभु का वचन नीति वचन अध्याय चार में बताता है, तेईस आयत, सबसे अधिक अपने मन की रक्षा कर, क्योंकि जीवन का मूल स्रोत वही है। क्या बताता है वचन? आए फिर से एक बार पढ़े। सबसे अधिक अपने मन की रक्षा कर, क्योंकि जीवन का मूल स्रोत वही है। प्यारो, हम सिर्फ ये नहीं कह सकते कि प्रभु तू मेरे मन को दृढ़ कर, हमें भी अपने मन की रक्षा करनी है प्यारो। हमें अपने मन को कमजोर नहीं होने देना है, हमें सतेज रहना है। नकारात्मक ख्याल आए उसे मन में से निकाल दो। शैतान मन में कुछ नकारात्मक बातें डाल रहा है, पांच साल हो गए, छह साल हो गए, दो साल हो गए, तेरी दुआ का जवाब कहाँ है, तेरे उपवास का कोई जवाब नहीं मिला, डॉक्टर्स के रिपोर्ट ये कर, कह रहे हैं, तेरी परिस्थिति और बिगड़ रही है दुआ करने के बावजूद। शैतान जब नकारात्मक ख्यालों को डाल रहा है, अपने मन की सुरक्षा करें, लापरवाह मत रहिए। सुन रहे हो प्यारो? प्रभु का वचन कहता है सबसे अधिक, सबसे अधिक कपड़ों की नहीं बोला है, सबसे अधिक बाल की नहीं बोला है, सबसे अधिक फेस के चेहरे की नहीं बोला है, सबसे अधिक यहां बोला है अपने मन की रक्षा कर। क्यों? क्योंकि जीवन का मूल स्रोत वही है। क्या आप जो आप सोच रहे हो उसके विषय में सचेत हो, जागृत हो? शैतान नकारात्मक बातें ख्याल डाल रहा है और आप उसमें ही उलझे जा रहे हो। अब नींद में तो नहीं होना प्यारो। अपने मन की सुरक्षा करिए, गार्ड योर माइंड। अपने मन को आप सुरक्षित रखे प्यारो, नकारात्मक ख्यालों से, नकारात्मक बातों से। ऐसे लोग अगर नकारात्मक ख्याल आपके मन में डाल रहे, बातें डाल रहे, उसे नकार दीजिए प्यारो।
अपने मन को आपको सुरक्षित रखना है। आइए दूसरी आयत हम पढ़े, फिलिप्पियों अध्याय चार और छठवीं आयत मैं आपके लिए पढ़ रहा हूं, आप भी मेरे साथ पढ़ सकते हो। किसी भी बात की चिंता मत करो, परंतु हर एक बात में तुम्हारे निवेदन, प्रार्थना, विनती के द्वारा धन्यवाद के साथ परमेश्वर के सन्मुख उपस्थित किया जाए। चिंता नहीं करो, प्रभु का वचन है। उसके बाद प्रभु कहते, प्रभु का वचन कहता है दुआ करो। और उसके बाद सातवीं आयत हम पढ़े, तब परमेश्वर की शांति जो समझ से बिल्कुल परे है, तुम्हारे हृदय और तुम्हारे विचारों को मसीह यीशु में सुरक्षित रखेगी। हालेलुया। पहली बात, हमें भी सुरक्षित, सुरक्षा करनी है अपने मन की, और दूसरी बात, परमेश्वर भी हमारे मन को सुरक्षित रखेगा। कब रखेगा? जब आप अपनी चिंताओं को लेकर, बोझों को लेकर, समस्याओं को लेकर प्रभु की हुजूरी में जाओगे, दुआ करोगे, धन्यवाद करोगे, तब प्रभु की शांति आपके मनों की सुरक्षा करेगी। हमें भी अपने मनों को संभालना है और प्रभु के पास जब आप जाओगे, प्रभु भी उसकी शांति के द्वारा आपके मनों को सुख और शांति से भरकर, चैन से भरकर, कच्चे मनों को दृढ़ करेगा और आपके मनों को संभालेगा। हालेलुया। प्रभु का वचन यूहन्ना चौदह में कहता है, मैं तुम्हें शांति दिए जाता हूं, अपनी शांति तुम्हें देता हूं, जैसे संसार देता है मैं तुम्हें नहीं देता। तुम्हारा मन न घबराए और न डरे। विश्वास रखे प्यारो, आपका मन भले ही कितना भी कच्चा, कमजोर हो गया, टूट गया हो, आप निराश हो, आज यीशु के पास जाए, वो आपको अपनी शांति से भरेगा प्यारो। उसकी शांति संसार की शांति जैसी नहीं है जो चंद मिनटों में चली जाएगी। उसकी शांति समझ से परे है। वो अपनी शांति से आपको आज भरना चाहता है ताकि आपके मन घबराए नहीं। आप घबराए हुए हो, प्रभु आपको शांति से भरेगा। आइए आखिरी आयत हम पढ़कर पूरा करें। भजन संहिता 73 अध्याय और 26 आयत, मेरे हृदय और मन दोनों तो हार गए हैं, परंतु परमेश्वर सर्वदा के लिए मेरा भाग और मेरे हृदय की चट्टान बना है। हालेलुया। प्रभु का दास कहता है, मेरे हृदय और मन हार गए, टूट गए, कच्चे हो गए, कमजोर हो गए, लेकिन मेरा प्रभु वो मेरा भाग, मतलब मेरे साथ है।
कितने समय के लिए? सर्वदा के लिए। और आगे कहता है मेरे हृदय की वो चट्टान बना है। प्रभु प्यारो आपके साथ है। आपके भाग में चाहे कुछ हो या ना हो, प्रभु आपका भाग है, प्रभु आपके साथ है और वो आपकी चट्टान बनकर आपके साथ रहेगा। प्यारो आइए आज जो बात हमने सीखी है उसको लेकर परमेश्वर के चरणों में जाए प्यारो, और प्रभु से कहे कि प्रभु जिन बातों को मैंने सीखा है उन बातों को समझने का और जीवन में अमल में लाने का अनुग्रह दीजिए। प्यारो आज हमने जो महत्वपूर्ण बात देखी प्यारो, वो है हमें हमारे मन को कच्चा नहीं होने देना है। आज हमने how to be victorious, विजेता कैसे बने, उसमें पहली बात देखी है कि अपने मन को हम कच्चा न होने दें। इसलिए हमें अपने आप को संभालना है, अपने आप हमें केयरफुल रहना है, हमें सतेज रहना है, जागरूक रहना है कि शैतान हमारे मन में कोई भी नकारात्मक बातें न डाले, हमारे मन को शैतान कमजोर न करे नकारात्मक विचारों से। और प्रभु के पास हमें जाना है ताकि वो भी हमारे मन को सुरक्षित रखे। आइए हमारी आंखों को बंद करें प्यारो। क्या प्यारो आपके मन परिस्थिति को देखकर कच्चे कमजोर हो गए हैं? प्यारो परिस्थिति के विषय में जब आप सोचते हो, बड़ी और कदावर परिस्थिति आप, आपको दिखाई देती है, डॉक्टर के स्टेटमेंट रिपोर्ट आपकी नजरों के सामने होंगे, आपका बैंक बैलेंस आपके नजरों के सामने होगा, कितने साल बह गए फिर भी कोई जवाब दुआ का नहीं मिला, शैतान आपको वो बार बार कहता होगा। ये सब कुछ देखने के बावजूद भी क्या प्यारो अपने आपके आप, आपके मन को आपने दृढ़ रखा है या आपके मन को आपने कमजोर होने दिया है? अगर आपके मन कमजोर हो गए, आई प्रभु से कहे, प्रभु आज तू मुझे अनुग्रह दे, अपने मन की मैं सुरक्षा करूं। और परमेश्वर आप ये अनुग्रह होने दीजिए आपकी दया से, आपकी कृपा से, कि मेरे मन को दृढ़ किया जाए। कच्चा मन प्यारो हार की ओर ले जाएगा, कच्चा मन प्यारो आपको पराजय की ओर ले जाएगा। पूरे इज़राइल लोग में साउल राजा, साउल राजा था, फिर भी राजा और इज़राइल लोग सब उनके मन कच्चे हो गए, कमजोर हो गए। लेकिन दाऊद खड़ा होता है, दाऊद कहता है मैं मेरे मन को कच्चा नहीं होने दूंगा। वो बारह साल से लहू बहने वाले रोग से पीड़ित स्त्री कहती है, भले बारह साल हो गए, मैं मेरे मन को कच्चा नहीं होने दूंगी, दूंगी, मैं हार नहीं मानूंगी। यूसुफ को खड्डे में डाला गया, वहां से गुलामी में बेच गया, बेच दिया गया, जेल में डाला गया, लेकिन यूसुफ कहता है मैं मेरे मन को कच्चा, कमजोर, निराश नहीं होने दूंगा।
रॉबर्ट लॉस के पापा ने कहा, मेरे दो साल के बच्चे को देखकर माते, माता के बिना का जो बच्चा है, मेरी वाइफ मर गई, सिर्फ दो साल के बच्चे को रखकर छोड़कर, लेकिन मैं मेरे मन को कच्चा नहीं होने दूंगा। क्या प्यारो आप आज दाऊद की समान खड़े होकर कहना चाहते हो, प्रभु मैं मेरे मन को कच्चा नहीं होने दूंगा, मैं लड़ूंगा परिस्थिति से, क्योंकि आपकी शक्ति से निसंदेह जैसे कालेब ने कहा, मैं विजय पाऊंगा, मैं चंगाई पाऊंगा, मैं छुटकारा पाऊंगा, मेरी आर्थिक परिस्थिति बदलेगी, मेरी पारिवारिक परिस्थिति बदलेगी, मेरा प्रभु मुझे विजय दिलाएगा। क्या दाऊद के समान आप खड़े होना चाहते हो? हाथ उठाकर कहे, प्रभु मैं दाऊद के समान खड़े होकर अपने मन को कच्चा नहीं होने देकर मैं लड़कर विजय को हासिल करूंगा। ये दुआ में चाहे प्यारे परमेश्वर, जिन बातों को आज हमने सीखा है उन बातों को लेकर हम आपके चरणों में आते हैं। हमें क्षमा करिए अगर हमने संदेह किया, अपने मन को कमजोर होने दिया, नकारात्मक ख्यालों को हमारे मन में आने की अनुमति दी, शैतान की सुनी, लोगों की सुनी, हमें क्षमा करिए प्रभु। परिस्थिति को देखा, लेकिन परिस्थिति जो कदावर है उससे भी बलवान सामर्थ्य जो परमेश्वर हमारे साथ है उसकी ओर हमने नहीं देखा। आप हमें क्षमा करें प्यारे पिता, आप हमें माफी दीजिए प्रभु। हम यीशु मसीह के नाम से माफी मांगते हैं, लेकिन आज हमारी प्रार्थना है प्रभु आपकी सामर्थ हमारे मनों में आज बहे। जितने भी दर्शक हमसे जुड़े हैं, देख रहे, सुन रहे, उनके जीवनों में, उनके मनों में यीशु मसीह के नाम की सामर्थ बहे। उनके मनों को, हमारे मनों को दृढ़ किया जाए, कमजोर नहीं प्रभु, कच्चे नहीं प्रभु, लेकिन दृढ़ मन वाले बनाइए, जो हर परिस्थिति का डट कर सामना करे, जो परिस्थिति को देखकर दाऊद के समान डरे नहीं, यूसुफ के समान डरे नहीं। वो बारह साल से लहू बहने का जो रोग, रो, रोग से पीड़ित थी स्त्री, उसके समान आशा खोए बगैर परमेश्वर परिस्थिति से लड़ने वाले लोग हमें बनाए। हम यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं। जितने भी लोग कच्चे मन के हो गए, निराश हो गए, जिनके, जिनके मनों में अब कोई अच्छी बात नहीं आती, सिर्फ नकारात्मक ख्याल आते हैं, जो डिप्रेशन में है, यीशु मसीह के नाम से हर एक उन लोगों के मनों को मैं छोड़कर दूर जाने की आज्ञा करता हूं। तुझे शैतान, हर एक के मनों का अंकुश तू छोड़ दे शैतान, मैं तुझे आज्ञा करता हूं। शैतान के काम इनके जीवनों से निष्फल हो जाए और उनके मन प्रभु आपकी सामर्थ्य से आज दृढ़ किए जाए, ताकि ये लोग विजय को देखें। हमारी ये दुआ यीशु मसीह के नाम से आप कबूल करिए प्यारे पिता, आमीन, आमीन। प्रभु आप सभी को आशीषित करें प्यारो। जो बातों को हमने सीखा है जरूर प्यारो ये आप याद रखिए, ताकि हम विजयों को पाने वाले लोग बने। अपने मन को कभी भी कच्चा न होने दीजिए। यीशु आपके साथ है। आमीन।